बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome to CBEL concept based education learning YouTube channel. मैं हमाद अहमद आपका ट्यूटर। आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे B. Com part 1 की, जिसे एडीसी पार्ट 1 भी कहा जाता है और एडीपी पार्ट 1 भी कहा जाता है, और इसका सब्जेक्ट है Functional English. तो स्टूडेंट्स, आज से हम Functional English की Annual examination 2023 के हवाले से paper pairing scheme आप स्टूडेंट से शेयर करने लगे हैं। इस स्कीम के रिलेटेड आपको इंपॉर्टेंट चीजें तो करवाई जाएंगी, प्लस उनका सोल्यूशन भी सिंपल वर्ड्स में आपसे शेयर किया जाएगा। तो आज हम क्या करेंगे, आज हम करेंगे चैप्टर नंबर, नंबर 1, आपका sentence का जो चैप्टर है इसके रिलेटेड आपको इंपॉर्टेंट डेफिनेशन से मैं बताने लगा हूं, और उन डेफिनेशंस के अंदर मैं आपको ये भी बताऊंगा आपने एग्जांपल सिंपल कौन सी रखनी है और डेफिनेशन कितनी कितनी, कौन सी डेफिनेशन कितनी कितनी करनी है। तो स्टूडेंट्स, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने लगी है। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप स्टूडेंट्स से ये रिक्वेस्ट है, वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को तो जरूर हिट करना है ताकि आपको तमाम वीडियोस मिलती रहें। तो अब हम पेज की तरफ मूव ऑन करते हैं और देखते हैं कि ये एक्चुअल के अंदर हम क्वेश्चन किस तरह सोल्व करेंगे। अच्छा तो स्टूडेंट्स, अब हम B. Com part 1 Functional English की paper pairing scheme 2023 स्टार्ट करने लगे हैं। तो स्टूडेंट्स, आज इस स्कीम के रिलेटेड हम video 1 करने जा रहे हैं। ये वीडियो क्या है, ये वीडियो आपको मतलब पहले इन वीडियोस के अंदर आपको डेफिनेशंस करवाई जाएंगी। आपको पता है ना, आपके पेपर के अंदर जो सेक्शन 1 होता है उसका जो पहला क्वेश्चन होता है उसके अंदर आपको इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस आपने करनी होती हैं जो कि 10 नंबर की आपको आती हैं। तो मैं आपको इंपॉर्टेंट हर चैप्टर की इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आप स्टूडेंट्स से डेफिनेशन शेयर करूंगा, प्लस मैं समझाऊंगा और ये भी बताऊंगा कि आपने पेपर में कितनी लिखनी है और क्या क्या इसके अंदर आपने लिखना है, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो इससे पहले मैं स्टार्ट करूं, अपनी डेफिनेशन को स्टार्ट करूं, आप स्टूडेंट्स को ये बताना इंपॉर्टेंट है कि आपने ना जब भी डेफिनेशंस लिखनी है ना, तो डेफिनेशंस हमेशा आपने इन्वर्टेड कॉमास के अंदर लिखनी है और हर डेफिनेशन के अंदर आपने एग्जाम्पल को मस्ट लिखना है। तो आज जो हमारा पहला चैप्टर है वो है sentence से रिलेटेड बुक हम यूज कर रहे हैं राइटर इमरान हाशमी की। आपके पास भी वही बुक होनी चाहिए, अगर आपके पास नहीं है तो काइंडली इस पिक्चर को आप सेव करें, इन चीज़ों इन मतलब वीडियोस की आप पिक्चर लेते जाएं, आपको बेनिफिट होगा, निशान आप लगाते जाइएगा। अब स्टूडेंट्स देखें, सबसे पहले हम जो डेफिनेशन करेंगे वो है फिनोमिनन। फिनोमिनन किसे कहते हैं? फिनोमिनन कहते हैं, पहली डेफिनेशन आप यही करेंगे, टोटल 11 डेफिनेशन इस चैप्टर के अंदर मैं आपको करवाऊंगा। फिनोमिनन किसे कहते हैं? फिनोमिनन कहते हैं किसी भी sentence का वो हिस्सा, किसी भी स्पीच का, स्पीच मींस sentence का वो हिस्सा जो आमतौर पर छोटे-छोटे वर्ड से मिलकर बनता है। जैसे मिसाल के तौर पर B for big, P for pig, जैसे ए फॉर एप्पल था, ठीक है ना। तो ये छोटे से वर्ड से देखो एक बड़ा वर्ड बन रहा है, एक पूरा वर्ड बन रहा है, एक छोटे से लफ्ज से, एक छोटे से अल्फाबेट से। आपको पता है A B C D E F Z तक जो आपके पास ये जो ए बी सी जाती है इसको अल्फाबेट्स बोलते हैं। तो ये हर अल्फाबेट से जो एक बड़ा लफ्ज बनता है उसको फिनोमिनन कहा जाता है, उसको फिनोमिनन कहा जाता है। तो इसकी आपने जितना मैंने निशान लगाया हो ना इस डेफिनेशन के अंदर आपने उतना ही करना है और एग्जाम्पल आपने मस्ट देनी है, एग्जाम्पल आपने मस्ट देनी है और एग्जाम्पल जब भी देनी है ना तो फॉर एग्जाम्पल की हेडिंग आपने अपने डेफिनेशन के अंदर लिख के करना मार्कल से, तो फिर आपने एग्जाम्पल लिखनी है। अब हम नेक्स्ट डेफिनेशन करते हैं, वो क्या है, वो है डिफाइन अल्फाबेट्स। ये भी आपको पेपर में आ सकती है। तो अल्फाबेट्स किसे कहते हैं, वही ए बी सी जो सी डी जो आप की ए से लेकर जो आपके वर्ड्स आपने बचपन में सीखे होते हैं जेड तक, ये सारे क्या हैं, ये सारे अल्फाबेट्स हैं। तो इनको क्या कहा जाता है, इनको अल्फाबेट्स कहा जाता है। तो आपने इस डेफिनेशन को भी आपने ऐसे ही लिखना है जितना निशान लगाया हुआ है, और प्लस एग्जाम्पल आप जब भी लिखोगे फॉर एग्जाम्पल की हेडिंग देकर आप एग्जाम्पल लिखोगे। नेक्स्ट जो डेफिनेशन आप करोगे वो है sentence. Sentence किसे कहते हैं? एक फिकरा जिसके अंदर चीज, तीन चीजें मौजूद हों, क्या? सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट एंड वर्ब। अगर किसी भी sentence के अंदर ये तीन चीजें या दो चीजें तो मस्ट होनी चाहिए, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट, इसको हम क्या कहेंगे? इसको हम sentence कहेंगे, एक पूरा फिकरा कहेंगे। जैसे for example I am a student, I means I क्या है आपके पास? आई आपके पास है सब्जेक्ट, स्टूडेंट, स्टूडेंट आपके पास है ऑब्जेक्ट, तो इसका मतलब इसके अंदर वर्ब नहीं है। तो एक ऐसा फिकरा जिसके अंदर तीन चीजें मौजूद हो या मिनिमम दो तो चीजें होनी चाहिए, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट, उसको हम कहेंगे sentence. तो ये जो मैंने एग्जांपल बोली है, आपने यही example I am a student for example की हेडिंग देके उसमें ये एग्जांपल लिख देनी है और ऊपर से आप sentence जितना मैंने निशान लगाया हुआ है आप उतनी उसकी डेफिनेशन लिखेंगे और डेफिनेशन हमेशा इन्वर्टेड कोमा के अंदर लिखेंगे। फोर डेफिनेशन नंबर आप करेंगे डेक्लरेटिव sentence है। तो डेक्लरेटिव sentence क्या होता है, देखिए मैंने ऊपर उर्दू भी लिखी हुई है, ऐसा जुमला जो किसी चीज के बारे में बताए, जो किसी के बारे में बताए। जैसे I go to school daily, मैं हर रोज स्कूल जाता हूं, मैं डेली स्कूल जाता हूं। इसका मतलब है इस जुमले में ना बताया जा रहा है किसी थर्ड पर्सन को ना या किसी सामने वाले पर्सन को बताया जा रहा है कि सर देखिए मैं हर रोज स्कूल जाता हूँ, डेली का मतलब है मैं हर रोज स्कूल जाता हूँ। तो ये डेक्लरेटिव sentence ऐसा sentence है जिसमें कुछ बताया जाए। जैसे मैं कहूँ आई आई ड्रिंक वाटर, मैं पानी पीता हूँ डेली, मैं रोजाना पानी पीता हूं, तो ये भी एग्जाम्पल इसमें फिट हो सकती है। तो स्टूडेंट्स आपने एग्जाम्पल यही वाली लिखनी है या कोई भी एग्जाम्पल लिख लीजिएगा, एग्जाम्पल मस्ट आपने देनी है। और इसके अंदर जितना मैंने निशान लगाया है वह आपने इस डेफिनेशन को भी इतना ही करना है। डेफिनेशन नंबर ऑफ फिफ्थ करेंगे इंटेरोगेटिव sentence. ये एक ऐसा sentence होता है जिसमें ना पूछा जाता है, सवाल पूछा जाता है, जिसमें आपसे कुछ क्वेश्चंस किए जाते हैं। और याद रखिएगा इस sentence के एंड में आपने सवालिया निशान लाजमी, इंटेरोगेटिव साइन आपने लाजमी लगाना होता है, लाजमी लगाना होता है। जैसे मिसाल के तौर पर do I go to school daily, क्या मैं डेली स्कूल जा सकता हूं, या, या आप इसको इस तरह भी लिख सकते हैं do you go to to school daily, क्या तुम डेली स्कूल जा सकते हो। तो देखो इसमें डू आ जाए, मतलब जुमले के स्टार्ट में डू आ जाए, डज आ जाए, जुमले के स्टार्ट में डिड आ जाए, जुमले के स्टार्ट में क्या आ जाए, विल आ जाए, शैल आ जाए। तो ये क्या है, अगर जुमले के स्टार्ट में आपको व्हाट आ जाए, जुमले के स्टार्ट में आपको वाई आ जाए, जुमले के स्टार्ट में आपको डब्ल्यू एच ओ हु आ जाए, जुमले के स्टार्ट में आपको एच ओ डब्ल्यू हाउ आ जाए, तो ये तमाम, अ, जुमले यानी कि ये तमाम सेंटेंसेस आपके इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस होते हैं। एग्जाम्पल आपने मस्ट लिखनी है इसके अंदर। डेफिनेशन नंबर 6 करेंगे इंपेरेटिव sentence. ऐसा sentence जिसमें भला क्या किया जाए, या तो रिक्वेस्ट की जाए या कमांड दी जाए या किसी को काम करने को बोला जाए। ऐसा sentence जिसमें किसी को काम करने को बोल-, बोला जाए या ऐसा sentence जिसमें किसी से काम करने की रिक्वेस्ट की जाए, इसको कहते हैं इंपेरेटिव sentence. डेफिनेशन आप उतनी ही रखोगे जितना निशान मैंने लगा दिया है, ठीक है। Example, for example shut the door, दरवाजे को बंद कर दो। ओपन द डोर, दरवाजे को ओपन कर दो। तो ये क्या है, ये आप किसी बंदे से, अ, काम करने को बोल रहे हैं, या उसको मैं कह दूं please sir please open the door, इसके सर, अ, क्या करें, मेहरबानी करके दरवाजे को ओपन कर दें, तो ये भी आपका क्या कहलाएगा, इंपेरेटिव sentence कहलाएगा। एग्जाम्पल आपने हमेशा एग्जाम्पल ब्लैक मार्कर से या ब्लू मार्कर से उसकी हेडिंग देकर ना फिर आपने एग्जाम्पल लिखनी है। E X A M P L E example की हेडिंग आपने लाजमी देनी है। नेक्स्ट डेफिनेशन नंबर 7 होगी आपकी एक्सक्लेमेटरी sentence. ऐसे sentence जिसमें स्ट्रॉन्ग इमोशन की बात की जाए, यानी कि स्ट्रॉन्ग इमोशन मींस आप किसी से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, आप किसी से बहुत ज्यादा नफरत करते हैं, तो जिसमें बहुत ज्यादा प्यार, बहुत ज्यादा नफरत, बहुत ज्यादा गुस्से का इजहार किया जाए, वो फिक्रे क्या कहलाते हैं, एक्सक्लेमेटरी sentence कहलाते हैं। जैसे ये देखें, I love my mother so much, मैं अपनी माँ से बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ, तो ये क्या है, ये आपका एक एक्सक्लेमेटरी sentence है, क्योंकि इसमें आप जो इमोशन प्यार का इजहार कर रहे हो, आप बता रहे हो कि मैं बहुत ज्यादा प्यार करता हूं अपनी मां से। एग्जाम्पल की आप हेडिंग देकर E X A M P L E example की हेडिंग देकर तो ये एग्जाम्पल लिखेंगे और ऊपर जो डेफिनेशन है वो इन्वर्टेड कोमा के अंदर आप लिखोगे। डेफिनेशन नंबर 8, define predicate. Predicate एक sentence का वो हिस्सा जिसमें ना सब्जेक्ट के बारे में बताया जाए। सब्जेक्ट कहते हैं काम करने वाला पर्सन, जुमले में जो काम करने वाला पर्सन होता है ना, जैसे I, we, they, you, he, she, it, Ali, Ahmad, Saba, इस तरह के जो, अ, होते हैं लफ्ज, ये आपके सब्जेक्ट कहलाते हैं। तो सब्जेक्ट के बारे में बताया जाए कि सब्जेक्ट क्या काम कर रहा है, ए, उसको कहते हैं, अ, प्रीडिकेट। जैसे मिसाल के तौर पर अहमद प्ले, यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि अहमद खेल रहा है जी, अहमद खेल रहा है, ठीक है ना। तो अहमद क्या है, अहमद सब्जेक्ट है। तो इसकी भी आप एग्जाम्पल, अ, अ, की हेडिंग देकर लिखेंगे और इन्वर्टेड कोमा के अंदर डेफिनेशंस को लिखेंगे। नेक्स्ट डेफिनेशन नंबर 9 आप करेंगे डिफाइन कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट sentence के अंदर वो हिस्सा होता है जिसमें ना, अ, जिसमें, अ, अ, जो सब्जेक्ट होता है उसको कॉम्प्लीमेंट दिया जाता है। उस आपको पता है कि जी आपने अक्सर सुना भी होगा कि भाई आपकी तरफ से मुझे कॉम्प्लीमेंट मिला है, यानी कि आपकी तरफ से मेरी तारीफ की गई है, मुझे कॉम्प्लीमेंट दिया गया है, तो आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। तो कॉम्प्लीमेंट कहते हैं जब एक फिक्रे के अंदर किसी की तारीफ की जाए। जैसे एग्जाम्पल में देखें शी सीम्स प्रीटी, तो यहाँ पर प्रीटी क्या है, वो दिखने में बहुत खूबसूरत है। तो यहाँ पर खूबसूरत किसको कहा जा रहा है, शी को, लड़की को खूबसूरत कहा जा रहा है। तो ये प्रीटी जो है वो क्या है, कॉम्प्लीमेंट है। एग्जाम्पल आपने ऐसे ही हेडिंग देकर लिखनी है और कोमे के अंदर आपने डेफिनेशन को एक्सप्लेन कर देना है।
sentence में के अंदर नेक्स्ट डेफिनेशन sentence के चैप्टर में करेंगे, वो होगी आपकी definition number ten define phrase. Phrase एक ऐसा जुमले के अंदर, sentence के अंदर एक कुछ ऐसे मतलब वर्ड्स होते हैं जो जो आते तो हैं एक फिक्रे के अंदर, लेकिन कंप्लीट सेंस नहीं बनाते, कंप्लीट जुमले में ये नहीं बताते कि ये एक्चुअल में इस जुमले में हो क्या रहा है। जैसे मिसाल के तौर पर आपको बताता हूँ, इन दी रूम, मैं कहता हूँ कमरे में, क्या कमरे में क्या हो रहा है, कमरे में लड़का बैठा हुआ है, लड़की बैठी हुई है, क्या है कमरे में, क्या चल रहा है, क्या हो क्या रहा है कमरे में। तो मैं लिख दूं कमरे में, इन दी जू, चिड़ियाघर के अंदर, क्या चिड़ियाघर के अंदर। तो देखो इसमें कंप्लीट सेंस नहीं बताता, कंप्लीट जुमले के अंदर क्या हो रहा है ये नहीं हमें बताता फेज। तो इसको हम क्या कहेंगे, फेज कहेंगे। एग्जाम्पल आप हमेशा एग्जाम्पल की हेडिंग देकर फिर एग्जाम्पल लिखोगे और ऊपर डेफिनेशन इन्वर्टेड कोमा के अंदर आप लिखोगे। नेक्स्ट और लास्ट डेफिनेशन नंबर 11 आप करोगे डिफाइन क्लॉज। क्लॉज क्या होता है, जुमले का वो हिस्सा जो एक बड़े से जुमले का पार्ट तो होता है लेकिन उसके एक्चुअल में कोई ऐसे मीनिंग नहीं होते, वो बड़े से जुमले का सिर्फ हिस्सा होता है। जैसे मिसाल के तौर पर दिस इज दी स्कूल, ये वो स्कूल है वेयर वेयर वी स्टडी या वेयर वी स्टडीड, या ये वो स्कूल है जहां पर हम पढ़ते हैं, या ये ये वो घर है जहां पर हम रहते हैं, या ये वो जगह है जहां पर मेरा स्कूल है, या ये वो जगह है जहां पर मैं खेलता हूं। तो जहां पर वेयर वेयर आता है जहां पर, तो जहां पर क्या है एक्चुअल में ये सिर्फ जुमलों को, जुमले की एक्सप्लेनेशन को बढ़ा रहा है, मतलब ये बता रहा है कि दो जुमलों को आपस में कंबाइन करने में मदद दे रहा है, लेकिन इसकी खुद की कोई ऐसी खसूसियत नहीं है, ये खुद कुछ भी नहीं है, ये खुद कभी भी जुमले को एक्सप्लेन नहीं करता, इसकी वजह से दो जुमले बस आपस में जुड़ते हैं, तो इसको क्या कहते हैं, क्लॉज कहते हैं। एग्जाम्पल आप ऐसे ही लिखोगे, एग्जाम्पल की हेडिंग देकर आप एग्जाम्पल लिखोगे और ऊपर आपने डेफिनेशन इन्वर्टेड कोमा के अंदर लिखनी है। अब आपका sentence के चैप्टर से ये 11 डेफिनेशन आपको बता दी गई है। पेपर के अंदर काइंडली इनको सबसे पहले याद कीजिएगा, अदरवाइज आपको और भी इस चैप्टर के अंदर डेफिनेशन आती हैं तो वेल एंड गुड है, कोई ऐसा मसला नहीं, लेकिन आपने इन 11 डेफिनेशन को अपने माइंड में सबसे ज्यादा रखना है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम नेक्स्ट चैप्टर की डेफिनेशन को करेंगे।
थी आपकी वीडियो नंबर वन थी आपकी, जिसमें मैंने डेफिनेशन शेयर की आपको sentence के चैप्टर के रिलेटेड। आने वाली वीडियो में हम इंशाल्लाह नेक्स्ट चैप्टर की बात करेंगे। Functional English के रिलेटेड ये paper pairing scheme आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट करेगी। तो अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस यूट्यूब चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।